हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं फिर एक नए वीडियो के साथ उपस्थित हो गया हूं। आज का वीडियो बहुत ही जोरदार होने वाला है, क्योंकि narration के सीरीज में मैं ये चौथा वीडियो डाल रहा हूं आपके सामने। और आज इस वीडियो में मैं बना बताने वाला हूं आपको कि किस प्रकार direct से इनडायरेक्ट हम लोग किसी भी sentence को करते हैं। अभी तक मैंने जो बताया है आपको वो सारे narration में रूल कैसे पालन होते हैं वो बताया है। अभी तक मैंने बनाना आपको नहीं समझाया है, लेकिन आज इस वीडियो में शुरुआत करते हैं कि किस प्रकार narration को बनाया जाएगा, यानी इनडायरेक्ट से इनडायरेक्ट कैसे किया जाएगा, वो भी सिंपल sentence का। दोस्तों देयर आर फाइव sentence. अब क्या होता है कि जो इंग्लिश के पांचों sentence होते हैं उनको बारी बारी से इनडायरेक्ट बनाया जाता है, Indirect speech किया जाता है। तो सबसे पहले आता है Assertive sentence यानी सिंपल sentence। सिंपल sentence के बनाने का तरीका क्या है, उसे किस प्रकार बनाएंगे हम लोग। अगर सिंपल sentence अच्छे तरीके से आपको समझ में आ जाएगा तो बाकी sentence को समझने में किसी पर कोई परेशानी नहीं होगी, क्योंकि इसी के माध्यम से हम लोग change of person, change of tense जो है सारे जो तरीके हैं यूज करते हैं। तो इस वीडियो को खास तौर से गौर से ध्यान से देखिएगा और अच्छे से समझिएगा, ताकि कोई भी आगे के वीडियो में आपको दिक्कत ना हो सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आज पढ़ते हैं सिंपल sentence का इनडायरेक्ट। तो देखिए दोस्तों, मैंने एक चार्ट बनाया है आपके सामने। ऊपर मैंने लिखा हुआ है कि इनडायरेक्ट और सिंपल sentence यानी Assertive sentence जो लिखा हुआ है मैंने, Assertive sentence का इनडायरेक्ट हम लोग कैसे बनाएंगे। किसी भी sentence का इनडायरेक्ट बनाने के लिए आपको सबसे पहले जानना होगा change of persons, change of tense. तो चेंज ऑफ पर्सन का मैंने एक वीडियो बना मैंने बनाया है और चेंज ऑफ टेंस का भी मैंने वीडियो बनाया है और दोनों वीडियो डालते हुए हूं, डिस्क्रिप्शन में इसका link भी देख सकते हैं, आप उसे देखकर समझ जाइएगा कि किस प्रकार से चेंज ऑफ पर्सन होता है। और आज इस वीडियो में बनाने वाले हैं direct से इनडायरेक्ट कैसे होता है। तो चलिए सबसे पहले देखिए, मैंने लिखा हुआ है कि direct से इनडायरेक्ट बनाने के लिए सबसे पहले क्या होता है कि reporting verb. Reporting verb किसे कहते हैं दोस्तों, कि जो इन्वर्टेड कोमा के बाहर वाला होता है, इन्वर्टेड कोमा के जो बाहर वाले वाक्य होते हैं उसे कहते हैं हम लोग reporting verb, और जो अंदर वाले होते हैं उसे कहते हैं reported speech. तो देखिए reporting verb को टेल, टेल्स या टोल्ड में बदल देते हैं। सबसे पहले अगर सिंपल sentence है तो उसे क्या कहते हैं, reporting verb में कुछ भी लिखा हो तो उसे टेल या टेल से टोल्ड में बदल जाए। जैसे अगर लिखा रहेगा सेज टू, यहां पर देखिए से टू लिखा है तो हम लोग टेल लिख देंगे, क्योंकि टू प्रीपोजिशन जो है टेल के साथ नहीं लगता है। अगर सेड टू लिखा रहेगा तो हम लोग टोल्ड में बदल देंगे, और क्या अगर सेज टू लिखा रहेगा तो हम लोग टेल से बदल देंगे। दोस्तों देखिए ये क्या होता है कि direct अपने साथ ऑब्जेक्ट लेकर आता है, इसलिए इसे हम लोग इस प्रकार से ले। अगर बिना ऑब्जेक्ट का रहे तो हम लोग क्या करते हैं कि ज्यों का त्यों छोड़ देते हैं। अगर मान लीजिए कोई reporting verb, reporting verb बिना ऑब्जेक्ट का है तो सेड या से इसी में छोड़ देते हैं, उससे कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। जैसे एग्जांपल में समझाऊंगा। उसके बाद क्या होता है कि इन्वर्टेड कोमा के बदले में दैट का प्रयोग करते हैं। क्या इसका प्रयोग करते हैं? इन्वर्टेड कोमा के बदले में दैट का प्रयोग करते हैं।
पर्सन चेंज और चेंज ऑफ टेंस का पालन करते हैं। पर्सन चेंज और चेंज ऑफ टेंस जो है वो हमेशा पालन होता है, उसको भूलना ही नहीं है, ठीक है। इसलिए मैंने पर्सन चेंज का छोटा सा एक डायग्राम बना दिया है और जो ट्रिक सन बटा एक सौ तेईस है, जिससे कि पहले मैंने इसके बारे में बताया है वो लिख दिया है ताकि आपको बताने में आसानी पड़ता है। और चलते हैं एक एग्जाम्पल की तरह ताकि आपको बिल्कुल ही समझ में आ जाए। तो चलिए एक एग्जाम्पल लिखते हैं। देखिए मैंने लिखा है Ram says to me I am a boy, बिल्कुल सिंपल sentence है, ठीक है। ये देखिए यहां पर I am a boy क्या है, एक सिंपल sentence है, एक सिंपल बात है, ठीक है, ये सिंपल sentence है। तो इसको कैसे हम लोग सबसे पहले narration में इनडायरेक्ट, ये क्या है, ये इनडायरेक्ट narration है, ठीक है, डायरेक्ट। अब इसे हम लोग बदलना है इनडायरेक्ट में, इनडायरेक्ट में बदलना है। कैसे बदलेंगे? सबसे पहले इनडायरेक्ट बदलने का तरीका क्या होता है कि जो सब्जेक्ट होता है रिपोर्टिंग, यहां से इसके क्या कहलाता है, reporting verb कहलाता है, और इस पार्ट को कहते हैं हम लोग रिपोर्टिंग स्पीच। देखिए गौर से समझिए, ये reporting verb यहां से इन्वर्टेड कोमा के बाहर वाला है, तो इसमें का जो सब्जेक्ट रहता है उस सब्जेक्ट को हम लिख, अब यहां पर देखिए सेज टू मी है, यानी सेज के बाद क्या है, ऑब्जेक्ट लगा हुआ है, तो हम लोग क्या करेंगे, सेज को किसमें बदलना है, सेज देखिए सेज को किस बदलना है, टेल्स में बदलना है, तो इसको हम लोग टेल्स में बदल देंगे, टेल्स मी, क्योंकि इसका मतलब इतना का मतलब होता है टेल्स, ये अपने साथ प्रीपोजिशन टू नहीं है, टू को हम लोग हटा देते हैं, तो होगा राम टेल्स मी, यानी देखिए राम जो सब्जेक्ट है मैंने लिखा वही, जो वर्ब था reporting verb उसको इस रूप में बदल देना है, ठीक है। तो सेज टू था तो हम लोग टेल्स में बदल देंगे, ऑब्जेक्ट जो रहेगा उसी में। अब यहां पर देखिए शुरू होता है इन्वर्टेड कोमा, शुरू होना है इन्वर्टेड कोमा, तो इस इन्वर्टेड कोमा को हटाने के लिए देखिए क्या प्रयोग करना है, इन्वर्टेड कोमा के बदले में दैट का प्रयोग करते हैं। तो इन्वर्टेड कोमा के जहां यहां शुरुआत होती है तो यहीं पर लिखेंगे हम लोग that, that लिख दिए। अब यहां पर आई, यहां से शुरुआत होता है, तो देखिए ये क्या है, एक पर्सन है, पर्सन चेंज तरीका का है कि सन बटा एक सौ तेईस फार्मूला यूज करेंगे। ये आई क्या है, फर्स्ट पर्सन है, आई क्या है, फर्स्ट पर्सन। देखिए यहां पर लिखा हुआ है ना आई फर्स्ट पर्सन में है, ये पर्सन का तरीका है, तो आई क्या है, फर्स्ट पर्सन में है। यानी मैंने ये चार्ट बना, ये चार्ट मैं बना चुका हूं पहले, आप उसमें देख सकते हैं। तो आई क्या है, फर्स्ट पर्सन। तो देखिए सन बटा एक सौ तेईस फार्मूला क्या कहता है कि अगर फर्स्ट पर्सन, देखिए यहां पर लिखा है नंबर एक ना, फर्स्ट पर्सन, ये हो गया सेकंड पर्सन, ये हो गया थर्ड पर्सन, यानी फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार बदल जाता है। तो किसके सब्जेक्ट के अनुसार, तो reporting verb की, ये होता है reported speech का, ठीक है। अर्थात ये जो होता है first person will change subject, अर्थात ये जो होता है, जो फर्स्ट पर्सन होता है वो सब्जेक्ट में होता है। तो ये है फर्स्ट पर्सन, किसका है, तो रिपोर्टिंग स्पीच का, ये है ना। अभी चेंज किसके अनुसार होगा, तो reporting verb का सब्जेक्ट के अनुसार, यानी इस सब्जेक्ट के अनुसार।
यहाँ पर है देखिए ये सब्जेक्ट है, ठीक ना, ये सब्जेक्ट के अनुसार ये जो फर्स्ट पर्सन है, ये जो फर्स्ट पर्सन है ये चेंज हो जाएगा reporting verb के सब्जेक्ट के अनुसार, इसके अनुसार। यानी ये कह रहा है, ये कह रहा है कि आप जो है इसको, ये कह रहा है, ये जो आई है ये कह रहा है कि मैं आपके जाति में मिलना चाहता हूं, कृपया अपने जाति में हमको मिला दीजिए। इससे पहले मैं एग्जाम्पल दिया हुआ हूं मैं, तो ये कहता है कि अपने, लेकिन मैं जिस पद पर हूं उसी पद पर मुझे रहने दीजिए। जैसे यहाँ पर ये सब्जेक्ट के रूप में है यानी नॉमिनेटिव केस में है, तो कह रहा है कि मुझे सब्जेक्ट के रूप में ही रहने दीजिए लेकिन अपने जाति में मिला दीजिए। तो देखिए ये क्या है कि आई यानी first person will change subject, यानी इसमें मिलना चाहता है, तो राम क्या है, थर्ड पर्सन है, ये क्या है, थर्ड पर्सन, यहाँ पर नाम होता है एक, ठीक है, तो नेम होता है, तो राम जो है थर्ड पर्सन है, तो ये आई जो है थर्ड पर्सन में, यानी यहां से होकर यहां पर आएगा, तो किसी ये क्या है, सिंगुलर है, सिंगुलर है तो सिंगुलर ना हो जाएगा, यानी ही हो जाएगा। यहां पर आई किसमें बदल गया, फर्स्ट पर्सन में, राम के बदले में राम एक नाम है और राम थर्ड पर्सन में है, तो आई देखिए यहां पर है, अब will change होगा सब्जेक्ट के अनुसार, सब्जेक्ट क्या है, थर्ड पर्सन, तो ये देखिए थर्ड पर्सन ये है, आई सिंगुलर नंबर है, तो ये सिंगुलर नंबर जब यहां पर आएगा तो सिंगुलर नंबर का सब्जेक्ट क्या है, ही होगा, क्योंकि ये नॉमिनेटिव केस है इसलिए ही होगा, ठीक है। और यहां पर देखिए फिर आता है बात change of, change of tense की बात आएगी। अब यहां पर चेंज ऑफ टेंस होता है, I M A B G, ये प्रेजेंट टेंस है, प्रेजेंट में है ना, तो यहां पर देखिए क्या है कि राम सेज टू मी, ये भी प्रेजेंट है। तो जैसे कि चेंज ऑफ टेंस में मैंने बताया था आपको कि अगर दोनों इधर प्रेजेंट में रहे तो या फ्यूचर में रहता इसके टेंस में कोई बदलाव नहीं होता था। ये प्रेजेंट है इसलिए इसके टेंस में कोई बदलाव नहीं होता। ही के साथ क्या लगेगा, is a boy. ये हो गया आपका इनडायरेक्ट, यानी Ram tells me that he is a boy, ठीक है। यहां पर सेज का टेल्स हो गया, इन्वर्टेड कोमा हटा कर दैट लग गया, और ये पर्सन चेंज हो गया दोस्तों, और यहां से क्या हो जाएगा, टेंस दोनों सेम है इसलिए बदलेगा नहीं। इस प्रकार से इनडायरेक्ट बनता है सिंपल sentence का। फिर एक एग्जांपल देकर और समझाता हूं आपको ताकि समझ में अच्छे तरह से आ जाए। देखिए मैंने एक एग्जांपल लिखा हुआ है आपके सामने, you say to me I love you, यहां पर हो गया you say to me I love you, हो गया ना। अब इस, इसे हम लोग क्या करना है, ये हो गया डायरेक्ट आपको। अब इसे हम लोग क्या करना है, इसे इनडायरेक्ट बदलना है। कभी भी इनडायरेक्ट में ही हम लोग बदलते हैं, आपको इनडायरेक्ट में बदलना है। तो सबसे पहले जैसा कि मैंने पहले बताया आपको कि सबसे पहले इस ये reporting verb है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, सब्जेक्ट जो है वही लिख लेंगे, सब्जेक्ट का सब्जेक्ट लिख दिए। अब से टू है तो से टू को किसमें बदल देंगे, देखिए यहाँ पर लिखा है से टू को टेल में बदल देंगे तो टेल हो जाएगा। उसके बाद जो ऑब्जेक्ट रहेगा वही ऑब्जेक्ट यहाँ पर लिख देंगे। अब बारी आती है इन्वर्टेड कोमा यहाँ से शुरू होता है और यहाँ देखिए यहाँ से इन्वर्टेड कोमा यहाँ से शुरू होता है, तो इन्वर्टेड कोमा के शुरुआती को ही हटाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इन्वर्टेड कोमा को हटाने के लिए इसका क्या करेंगे, दैट का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पर हमने लिख दिया दैट।
ठीक है, दैट लिख दिया। अब यहाँ पर आ जाएगा पर्सन चेंज, सब्जेक्ट। देखिए यहाँ पर क्या है कि आई लव यू, ये क्या है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है। देखिए दोस्तों ये भी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, ये भी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, तो इसमें टेंस में कोई बदलाव तो होगा नहीं, लेकिन पर्सन का बदलाव होगा। तो यहाँ पर क्या है कि आई क्या है, फर्स्ट पर्सन है, तो फर्स्ट पर्सन देखिए यहाँ I first person will change subject, यानी फर्स्ट पर्सन किसके अनुसार बदलता है, तो सब्जेक्ट के अनुसार। तो किसके सब्जेक्ट के अनुसार, तो इस reporting verb के अनुसार। तो देखिए reporting verb में ये सब्जेक्ट है और ये ऑब्जेक्ट होता है, होता है ना, ये सब्जेक्ट होता है और ये ऑब्जेक्ट होता है। तो ये जो है चेंज होगा किसके अनुसार, तो ये सब्जेक्ट के अनुसार। रूल कहता है कि फर्स्ट पर्सन को चेंज कीजिए सब्जेक्ट के अनुसार, सेकंड पर्सन को ऑब्जेक्ट के अनुसार, थर्ड पर्सन आएगा तो नो चेंज कीजिए, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर आई जो है फर्स्ट पर्सन है, तो आई फर्स्ट पर्सन होगा ये सब्जेक्ट you के अनुसार, यानी आई देखिए यहाँ चार्ट में क्या है, आई यहाँ पर है, आई किस में आएगा, तो देखिए यू वाला चार्ट में आ जाएगा, तो यू वाला में आ गया। अब आई यहाँ पर सिंगुलर है तो यू भी इसका रूप लेगा, यानी इसमें क्या है, ये जो है देखिए सिंगुलर वाला इस कॉलम में है तो इस कॉलम में है। आई क्या है, एक सब्जेक्ट के रूप में है, तो यहाँ पर भी सब्जेक्ट के रूप में कहता है कि आई मुझे अपने घर में लाइए, लेकिन मुझे सब्जेक्ट के रूप में ही रहने दीजिए। तो आई जब बदलेगा इस रूप में तो यहाँ पर सब्जेक्ट रूप में यू हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, यू हो जाएगा। और टेंस में कोई बदलना है तो नहीं करना है तो रख दीजिए लव। फिर देखिए फिर एक पर्सन यहाँ पर आ गया, अब इसको बदलना है तो देखिए आई लव यू, मैं तुमसे प्यार करता हूं, मतलब क्या है, ये यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट रूप में है, ये ये क्या है, ऑब्जेक्ट रूप में है। तो दोस्तों नियम का कहलाता है, यानी सेकंड पर्सन, यू क्या है, सेकंड पर्सन। देखिए यू है ना, यू जगह सेकंड पर्सन में है, तो देखिए यहाँ पर रूल कहता है कि सेकंड पर्सन चेंज ऑब्जेक्ट के अनुसार, सेकंड पर्सन चेंज ऑब्जेक्ट के अनुसार। तो ये जो सेकंड पर्सन है यानी यू जो है ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलेगा, तो किसका ऑब्जेक्ट है, इस देखिए यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट है, तो ये बदल जाएगा इसके अनुसार यानी मी के अनुसार। तो देखिए यहाँ पर यू जो है, यहाँ पर भी यू होता है, यू ऑब्जेक्ट होगा मी के अनुसार, यानी मी किसमें है, तो फर्स्ट पर्सन में है। ये देखिए मी किसमें होता है, तो फर्स्ट पर्सन में। तो यू जो है जाएगा किसके घर में, फर्स्ट वाले घर में। तो यू ऑब्जेक्ट के रूप में है, तो इसका ऑब्जेक्ट आई का ऑब्जेक्ट मी होता है, तो इसलिए यहाँ पर मी होगा। कहने का मतलब है कि जो पर्सन जिस अवस्था में है अगर बदलेगा तो वो उसी अवस्था में रहेगा। अगर यहाँ पर ऑब्जेक्ट के रूप में है तो ये चेंज होगा, तो अपना ऑब्जेक्ट रूप ही इस यहाँ पर लिखा जाएगा। अब यहाँ पर अब यू है, अब इसको चेंज करेंगे मी वाला ग्रुप में, तो मी के अंदर माई नहीं लिखेंगे यहाँ पर, और नहीं आई लिखेंगे। क्यों? क्योंकि यू यहाँ पर ऑब्जेक्ट रूप में है, तो आई वाले फर्स्ट वाले के ग्रुप में जो ऑब्जेक्ट रहेगा उसी को हम लिखते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार आप इसे डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बना सकते हैं। मैं एक दो एग्जाम्पल और देता हूं आपको समझाने के लिए, उसे देखिए आप। देखिए दो एग्जाम्पल मैंने और लिखा है आपको समझाने के लिए। यहाँ पर देखिए क्या है कि he said to me I am your friend, यह है he said to me I am your friend. अब इसे इनडायरेक्ट में आपको बदलना है इनडायरेक्ट में बदलना है तो कैसे बदलेंगे? सबसे पहले मैंने बताया कि जो reporting verb का सब्जेक्ट है इसका इस वैसे ही लिख देंगे ही। अब देखिए सेड टू का किसमें चेंज होगा, सेड टू, देखिए यहाँ पर टोल्ड में बदल जाएगा, टोल्ड, और इसके बाद ऑब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट ये लिखा जाएगा। देखिए गौर कीजिए यहाँ पर, देखिए यहाँ पर क्या है, सेड टू यानी सेड टू यानी वर्ब क्या है, पास्ट में है। ध्यान रखिएगा चेंज ऑफ टेंस में जो नियम है उसका, उसको कैसे बदलते हैं इस एग्जाम्पल से आप समझिएगा। तो ये क्या हो जाएगा, ही टोल्ड मी यानी सेड टू का हो जाएगा यहाँ पर टोल्ड और मी का मी रहेगा। इन्वर्टेड कोमा के बदले में कैसे क्या लिखेंगे, तो दैट। अब आ गया पर्सन चेंज का तरीका, क्योंकि पर्सन चेंज हम लोग रिपोर्टिंग, reported speech का ही करते हैं, यानी इन्वर्टेड कोमा के अंदर वाले को करते हैं, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो देखिए आई फर्स्ट पर्सन है, देखिए यहाँ पर आई फर्स्ट पर्सन है ना, फर्स्ट पर्सन यानी फर्स्ट पर्सन किसके अनुसार बदलता है, सब्जेक्ट के अनुसार। सब्जेक्ट क्या है, ही है, यानी आई चला गया किसमें, ही वाला ग्रुप में, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ही, क्योंकि आई जो है क्या है, नॉमिनेटिव केस यानी सब्जेक्ट रूप में है, और ही इसमें क्या है, नॉमिनेटिव केस सब्जेक्ट रूप में है, यहाँ पर ही है ना, तो आई चला गया ही में, तो यहाँ पर ही हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए एम योर फ्रेंड है यहाँ पर, तो देखिए क्या है, ही सेड टू मी यानी ये पास्ट में है, तो नियम कहता है कि जब भी ये पास्ट में रहेगा तो इसको पास्ट में हम लोग बदलेंगे। तो जैसा मैंने लिखा कि अगर इज एम आर वाज रहेगा तो इज एम आर को वाज एयर बदलता है, तो यहाँ पर ही के साथ क्या लगता है, वाज। अब आएगा फिर पर्सन योर आ गया, योर यहाँ पर है, तो योर क्या है, ये पोजेसिव वाला है यानी संबंध बताने वाला है, तो योर सेकंड पर्सन है, देखिए यहाँ पर योर है ना, ये सेकंड पर्सन है, तो second person will change object, यानी सेकंड पर्सन किसके अनुसार बदलेगा, ऑब्जेक्ट के अनुसार। तो देखिए ये सेकंड पर्सन हो गया और बदले किसके अनुसार, इसके ऑब्जेक्ट के अनुसार यानी मी के अनुसार बदलेगा। तो देखिए गौर से देखिएगा, यहाँ पर ऑब्जेक्ट के अनुसार ये योर है तो आ जाएगा ये किसमें, मी वाला ग्रुप में, यानी ये चला गया योर किस ग्रुप में, तो मी वाला ग्रुप में। लेकिन यहाँ पर जिस रूप में यानी पोजेसिव रूप में है ना, तो मी का इसका पोजेसिव रूप क्या होता है, माई होता है। इसका पोजेसिव रूप क्या होगा, यानी योर चला गया फर्स्ट पर्सन में यानी मी वाला घर में, मी वाला घर में गया तो कहता है कि मैं जिस रू-, जिस रूप में है उस रूप में रखिएगा, तो ये पोजेसिव रूप में तो इसका पोजेसिव रूप माई होता है, इसलिए हम लोग लिखेंगे यहाँ पर माई, ठीक है। इस प्रकार ये इनडायरेक्ट बन गया। अब आते हैं इस एग्जाम्पल पर, ठीक है। एक यह एग्जाम्पल है, देखिए क्या है कि I said I have sympathy for you. सबसे पहले क्या लिखेंगे, आई का आई लिख देंगे, सेड है तो इसमें टोल्ड नहीं लिखेंगे, क्यों कि मैंने बताया कि जब भी अगर, जब भी अगर सेड के बाद ऑब्जेक्ट रहेगा तभी इसे हम लोग टोल्ड के रूप में बदलते हैं। अगर ऑब्जेक्ट नहीं रहेगा, क्योंकि टोल्ड जो होता है बिना ऑब्जेक्ट का नहीं आता है, तो हम लोग सेड का सेड ही लिख देंगे। ध्यान रखिए कि जब भी ऑब्जेक्ट रहेगा तभी इसे टोल्ड में बदलेंगे, वरना नहीं बदलेंगे। इन्वर्टेड कोमा के बदले में हम लोग क्या लिखेंगे, दैट। अब देखिए फिर फर्स्ट पर्सन आ गया, और first person will change subject, तो सब्जेक्ट में भी आई है और यहाँ पर भी आई है, तो आई का आई ही रह जाएगा। अब देखिए यहाँ पर क्या है, हैव है, और ये क्या है, सेड क्या है, पास्ट टेंस में, तो इसे भी पास्ट में होना चाहिए, तो हैव के क्या हो जाएगा, रूल नंबर अगर चेंज ऑफ टेंस में देखिएगा तो तीसरे यानी प्रेजेंट परफेक्ट बदलता है पास्ट परफेक्ट में, तो वहां पर क्या है, हैव के क्या हो जाता है, हैड। ठीक है, उसके बाद सिंपैथी का सिंपैथी लिख देंगे, फॉर का फॉर। अब यहाँ पर यू आ गया, you person है, इसे चेंज करेंगे तो यू कौन सा पर्सन है, सेकंड पर्सन है। यू क्या है, सेकंड पर्सन है, किस रूप में है, तो देखिए I have a sympathy for you, यानी यहाँ पर ये सब्जेक्ट है और ये वर्ब है, वर्ब टू यहाँ पर, और ये क्या है, ऑब्जेक्ट रूप में है। तो यू जो है, you second person will change object, तो यू चल जाएगा चेंज होकर, तो इसमें तो ऑब्जेक्ट है नहीं। तो क्या होता है इस स्थिति में, क्या हम लोग करते हैं, अपने से कोई ऑब्जेक्ट मान लेते हैं, ही मान लीजिए, मी मान लीजिए, कुछ भी मान लीजिए। हम यहाँ पर मान लीजिए मी मान लेते हैं ऑब्जेक्ट, ये मन में माना जाता है। अब जब मी मानेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, मी हो जाएगा ऑब्जेक्ट रूप में, क्योंकि सेकंड पर्सन चेंज ऑब्जेक्ट इसमें जाएगा तो यहाँ पर मी है ऑब्जेक्ट रूप में। अगर मान लीजिए हम बाय the मान लेते हैं, यहाँ पर हिम मान लेते हैं, I said him हो गया, मन में मान लेते हैं, तो ये second person will change object, यानी इस वाला हिम वाला ग्रुप में जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, हिम होगा। ठीक है, ठीक इसी प्रकार पूरे चार्ट को change of person, change of person, change of tense के चार्ट को सामने रखकर जब सारे एग्जाम्पल को आप बनाइएगा तो आपको पूरी तरीके से आपको समझ में आ जाएगा। दोस्तों सिंपल सेंटेंस का जो Assertive sentence का जो इनडायरेक्ट बनाने का जो तरीका है, जो रूल है, मैंने बता दिया है। इसी रूल पर सारे narration बनेंगे। अब आता है इंटरोगेटिव सेंटेंस का, आगे मैं वीडियो बनाऊंगा। इससे पहले मैं क्या करूंगा, आपके लिए एक स्पेशल सॉल्यूशन का एक वीडियो मैं डालूंगा, जिसमें हर प्रकार के जो होते हैं वो किस प्रकार से टेंस बदलेंगे, किस प्रकार से पर्सन बदलेंगे, स्पेशल एक मैं सॉल्यूशन का वीडियो डालूंगा, जिसे आप इसके बाद देखिएगा। उसके बाद मैं इंटरोगेटिव शुरू करूंगा। वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कर दोस्तों को शेयर कीजिए, ताकि कोई इस नॉलेज से छूटे ना। जय हिंद दोस्तों।